नमस्कार मैं श्वेता और आप देख रहे हैं नियूस फोरनेशन खबर मौसम से जुड़ी है जहा हम आपको मौसम का ताजा हाल बताने वाले हैं राजधानी पतना समेथ बिहार के कई जिलों में एक बार फिर से मौसम विभाग की तरफ से अलड़ ज़ारी किया गया है मैं लोगों को साब धान रहने कि कहा गया है दरसल पिछले 2-3 दिन वही आपने देखा है कि बिहार के अलग-अलग जिलों में 2-3 दिन में लगातार तेश बारिस के साथ ओला वरिस्टी भी देखने को मेली है अगर आजधानी पतना की बात करें तो राजधानी पतना में सोम बार के दिन काफी जादा लोगों को बारिश देखने को मेली है साथी साथ रवी वार को तो ओला वरिस्टी भी हुई है वही मौसम बिभाग की तरफ से आजधानी की मंगल वार को भी मौसम को लेकर अलट ज़ारी किया गया है क्या कुछ मौसम को लेकर ताज़ा अप्रेट ज़ारी किया गया है मौसम बिभाग की तरफ किलो मिटर प्रति घंट की रफतार से तेज हवा चलेगी इसे लेकर सभी जिलो में यलो अलड जारी कर दिया गया पटना समेत कई शहरों में सोम बारात रुक रुक कर बारिश होती रही इसे तापमान में गिराबट आई है पटना में सुबह विबादल चाहे हुए है मई से मौसम में बदलाव होगा बिहार में 30 अपरेल तक सामान से 32 प्रतिशत अधिक बारिश जो है वो दर्ज की जाएगी मौसम विभागनी राजधानी पटना समेत बिहार के 38 जिलों में तेज हवा आकाश्य बिजली को लेकर अलड ज़ारी किया है इसमें बकसर, कैमूर, रोहतास, भोजपुर, और अंगाबाद, अर्वल, जहानाबाद, पटना, नालंदा, शेकपूरा, लखी सराय, बेगू सराय, जमूई, मुंगेर, खगडिया, बाका, कचिहार, पुर्णिया, अररिया, किशन, गंच, समित अन्जिले सामिल हैं मौसम विभाग की माने तो अ माई से उत्तर बिहार के सभी जिलो में पूर्वा हवा चलने की संभावना है, मौसम विभाग की तरफ से अलर्जवारी करते की बताया गया है कि आने वाले दो तीन दिन जो हैं वो मौसम में इसी तरीके के बदलाब देखने को मिलेंगे जहां लोगों को रह रहकर लोगों हैं वो पंखे के नीचे चादर ओर कर सोने के लिए मजबूर हो रहे हैं क्योंकि मौसम में ये जो बदलाब हो रहा है इसके कारण मौसम विभाग की तरफ से भी यलो अलर्ट जो है वो जारी कर दिया गया फिलार कलेस्ट खबर में इतना है और भी न्यूज और अपडेट के लिए देखते रहें न्यूज फॉन इशूँ